सन 1584 में एक अंग्रेजी व्यापारी अग्बर की राजधानी आए उसने लिखा आग्रा और पत्यपूर दोह बड़े शहर हैं उनमें से हर एक लंडन से बड़ा और अधिक जम संकुल है सारे भारत और इरान के व्यापारी यहां रेश्वी तथा दूसरे कपड़े बहुमूले रख धीरा और मोती बेशने के लिए आते हैं हलाकि कुछ सालों के भीतर ही पानी की किलत के कारण शहर को छोड़ दिया गया किन्तो आज भी यह शहर अच्छी हालत में है और यह भारत के मुखे पर इटन स्थलों में से एक है बाबा सलीम चिष्टी के सम्मान में ही बादशा अगबर ने बुलंदर्वाजा बनवाया था यहाँ पर बादशा अगबर का महल भी है जो कि भारत सरकार के पूरा तत्व सन्रक्षन विभाद ग्वारा सन्रक्षित है यहाँ पर जोदावाई महल, पंच महल, अस्तबल, पचीसी दरबार, विवाने खास, विवाने आम, बीरबल महल, अनूप तालाब भी है जहाँ पर सुर्षमराज तानसेईद अपना संगीत सुनाते थे शेक सलीम चिस्ति की समाधी भारत के आगरा जिले में नगर से 35 किलोमिटर दूमूर फतेफु सिक्री शहर में जनाना रोजा के मिकट डक्षिन में बुलंदरवाजे की और मुख किये हुए है, बुलंदरवाजे की और मुख किये हुए जामि मज़िद के भीतर सत है